रशिया और यूक्रेन में युद्ध के हालात हैं। कीव और खारकीव जैसे शहरों में दोनों सेनाओं के बीच में संघर्ष जारी है और खारकीव वो जगह है जहां पे बड़ी संख्या में भारतीय छात्र और मेडिकल छात्र इस वक्त उपस्थित हैं और कई सारे छात्र या तो हॉस्टल्स में स्ट्रैंडेड हैं, मेट्रो स्टेशंस के अंदर छुपे हुए हैं या बंकर्स के अंदर हैं। इस वक्त हम अंकुर गुप्ता के घर पे हैं। अंकुर दिल्ली के रहने वाले हैं, खारकीव के नेशनल मेडिकल यूनिवर्सिटी में पढ़ाई करते हैं और पिछले कुछ दिनों से एक छोटी सी जगह में, बंकर जैसी जगह में 10 से 15 छात्र छुप के बैठे हुए हैं। उनके पास बहुत ही कम एसेंशियल्स का, रिसोर्सेज का या कई खान पी खाने पीने के सामान का स्टॉक बचा हुआ है। अंकुर के परिवार से बात करते हैं, आखिर वो इस वक्त क्या कुछ सोच रहे हैं। सर, आप अपना पूरा नाम बताएं और साथ में ये बताइए, अंकुर से जो आखिरी बातचीत हुई, क्या स्थिति बता रहा है वो खारकीव के लिए?
मेरा नाम कृष्ण स्वरूप गुप्ता। मेरी लास्ट में उससे यही बातचीत हुई थी कि खाने पीने का साधन भी हम पे कम होता जा रहा है और पीने का पानी तो कई दिनों से उनके पास है ही नहीं। जी, तो बाकी बंकर में वो अब छुपे रहते हैं, जब फ्रेश वगैरह होने के लिए होता है तभी वो अपने फ्लैट पे जाते हैं बस। बाकी बहुत ज़्यादा पैनिक सिचुएशन है और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में है वो बच्चे।
क्या हालात हैं, क्यों बाहर जाने में किस तरह का डर लग रहा है इस वक्त? क्योंकि अंकुर से जब मेरी बात हो रही थी वो बता रहे थे स्ट्रीट फाइट वाली सिचुएशन भी कई बार आवाज़ें सुनाई दे रही हैं, लेकिन उनको नहीं पता कि क्या हो रहा है, किस गली में हो रहा है। तो आपसे जब बातचीत होती है डिटेल में तो क्या स्थिति बता रहे हैं?
वो मेरे से यही कहता है कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा कंडीशन ख़राब है। वो क्या नाम है, बंग जो वहाँ की सेना है वो गलियों में भी घूम रही है, तो उस कंडीशन में वो बाहर निकलने में भी बड़ी दिक्कत होती है। एक दो बार उन्होंने वहाँ यूक्रेन की फोर्स ने उनको रोका भी है कि ये हैंड ऊपर और दिखाओ कहाँ के लोग हो, अपना प्रूफ। तो उन्होंने दिखाया है अब इंडियन का, तब जाके वो वहाँ से निकले हैं। कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब है वहाँ पे।
हमारे साथ अंकुर की माँ भी हैं और बहन भी हैं साथ में। आप लगातार अंकुर से बात कर रही हैं, उनके दोस्तों से बात कर रही हैं, क्या स्थिति समझ में आई है और किस तरह की कम्युनिकेशन आप लोगों ने किया है, चाहे वो एमईए हो या यूक्रेनियन एम्बेसी है, किस तरह से कम्युनिकेशन साधा है आप लोगों ने?
एक्चुअली uh, मैं तो एमबीए को फर्स्ट डे जब वॉर स्टार्ट हुआ था तभी मैंने मेल डालना स्टार्ट कर दिया था। ट्विटर पे हम लोग पांच अकाउंट से ऑलरेडी ट्विटर कर रहे हैं, दिन में पाँच से छः ट्वीट करते हैं और गवर्नमेंट को मार्क करते हैं ताकि खारकीव के लिए भी कुछ सोचा जाए, क्योंकि खारकीव में सेकेंडली सबसे हाईएस्ट बच्चे रहते हैं, फाइव थाउजेंड अप्रॉक्स, और इसके कॉलेज के काफ़ी बच्चे हैं और इनके कॉलेज के पंद्रह बच्चे वहाँ पर ही फंसे हुए हैं। और मेट्रो में अप्रॉक्स एक मेट्रो में सौ से डेढ़ सौ बच्चे हैं इंडियंस, बाकी सारे यूक्रेनियंस हैं।
तो वहाँ पे बहुत डिफ़िकल्टी हो रही है उन लोगों को। आ, उन लोगों के पास पानी नहीं है, वो बॉयल, क्योंकि ऑलरेडी वहाँ पे माइनस में टेम्परेचर जाता है। तो एम ई हम लोग एम्बेसी गए थे, रशियन एम्बेसी, हम लोग इवन मंडी हाउस में कुछ हो रहा था, हम वहाँ पे भी गए थे। हम लोग हर जगह कोशिश कर रहे हैं यहाँ पे बैठ के जो हम कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर एक्चुअली अगर कोई यहाँ से नियरेस्ट प्लेस होता तो एक्चुअली हम लोग अपनी लाइफ रिस्क डाल के जा सकते थे, लेकिन वहाँ पर हमारे पास जाने के लिए कोई ऑप्शन नहीं है। और हम यहाँ पर सिर्फ वेट पेशेंस ही रखा हुआ है, क्योंकि I know patience एक लिमिट तक ही हो पाएगा, ज़्यादा हम नहीं रख पाएंगे, क्योंकि फाइव डेज ऑलरेडी हो चुके हैं। उसका खाना ख़त्म होने वाला, वो एक टाइम खाना खाता है सिर्फ, एक टाइम वो फ्रूट खाता है, वो भी एक एप्पल। I know वो एक जिम करता है और उसकी डाइट बहुत हैवी है। इस टाइम उसको वो चीज़ें मैनेज करना, और वो घर पे भी नहीं बताता जितनी चीज़ें मुझे बताता है। वो हर घंटे हम जब मैसेज करते हैं यही होता है कि वो सेफ है ना, अब उसका रिप्लाई आ जाए बस, हम यही सोचते हैं सिर्फ कि उसका रिप्लाई आ जाए, क्योंकि नेटवर्क का जो स्ट्रेंथ है बहुत स्लो है, हम उसको वीडियो कॉल नहीं कर पा रहे हैं वो, क्योंकि वो मेट्रो के अंडरग्राउंड हैं, उन वहाँ पर नेटवर्क नहीं होते हैं, तो बहुत स्लो नेटवर्क है। और वीडियो कॉल्स तो नहीं, सिर्फ मैसेजेस में बात हो पा रही है।
सिर्फ मैसेजेस में।
नो, सिर्फ मैसेजेस में। वीडियो कॉल तो मैंने I think मैंने उसको लास्ट थ्री डेज पहले देख, वीडियो कॉल पे देखा था, उसके बाद हम लोगों ने नहीं देखा है। वो फोटोज़ भेज देता है हम लोगों को ताकि नॉर्मल रहे, और वो घर पे चीज़ें नहीं बताता है जितनी एक्चुअली उसको बतानी चाहिए।
पहली उम्मीद यही होती है कि रिस्पॉन्स आ जाए, रिप्लाई आ जाए और उसके बाद थोड़ा सुकून आप लोगों को मिल रहा है इस वक्त।
हाँ, बस यही होता है। अब मैं उसको ये पूछती हूँ खाना खा लिया, तो उसका यही होता है हाँ खा लिया। मुझे भी पता है उसने नहीं खाया होगा, लेकिन वो हम लोगों को यही बोल रहा है कि हाँ मैंने खा लिया।
जी। और वहाँ से नहीं निकल पाने की क्या वजहें पता चल रही हैं, चाहे वो एमईए की तरफ से हो या अंकुर और उसके दोस्तों से जो बात हो रही है। आ, हालात खारकीव में और कीव में, इन दोनों शहरों में थोड़े आ, आ, मुश्किल भरे हैं इस वक्त, ये हम लोगों को पता है, लेकिन वो जब बाहर निकल रहे हैं उस वक्त कैसे हालात होते हैं?
एक्चुअली जब वो निकलते हैं सबसे पहले यूक्रेनियन वहाँ पे कर्फ्यू लगा हुआ है, तो यूक्रेनियन जो सेना है वो निकलने नहीं देती है उन लोगों को। वो कुछ खाने के लिए भी जाते हैं तो भी नहीं निकलने दिया जाता है उनको। तो वहाँ पे एक रेसिज्म चलना स्टार्ट हो गया है अब। इंडियन को, इंडियन लोगों को वो लोग नहीं निकलने दे रहे हैं। यूक्रेनियन ऑब्वियसली किसी भी कंट्री अपनी प्रायोरिटी दे रही है, तो वो अपने लोगों को मैं, मेरा भाई बता रहा था कि वहाँ पे सिर्फ पचास से साठ इंडियंस को ट्रेन में बैठने दिया जा रहा है, बाकी सारे यूक्रेनियन हैं। तो उन्होंने वहाँ पे खारकीव में पाँच हज़ार बच्चे हैं, पाँच से साठ दिन की एक ट्रेन जाती है वहाँ कीव, और वो भी कीव जाती है, और कीव से उनको दो तीन चीज़ें चेंज करनी पड़ती हैं। और इस टाइम पे हम लोग नहीं चाहेंगे कि वो कीव होके रास्ते से जाएं, क्योंकि कीव में जो हो रहा है वो बहुत ही सीवियर सिचुएशन में है, और कीव में कभी भी कुछ भी बड़ा अटैक हो सकता है।
तो जो रेस्क्यू पॉइंट्स बनाया है सरकार ने इस वक्त, वो बॉर्डर्स की तरफ बुला रहे हैं, वहां तक पहुंचना कितना मुश्किल है आपके भाई के लिए अभी?
वो अभी जो चार पॉइंट बनाए हुए हैं इंडिया ने, रोमानिया, हंगरी, पोलैंड और स्लोवाकिया रिपब्लिक, चारों 1500-1200 किलोमीटर अवे हैं फ्रॉम खार्किव। और खार्किव में बहुत लड़कियां पढ़ती हैं। मैं अपने मेरा भाई है, लेकिन वहाँ पे लड़कियों में ज़्यादा पैनिक सिचुएशन है, क्योंकि एक लड़के से लड़कियां ज़्यादा पैनिक होती हैं। तो उसके साथ जो लड़कियां हैं मेरी, उनसे बात हुई, उन्होंने मुझसे रिक्वेस्ट करी थी, दीदी आप प्लीज़ एम्बेसी जाओ, रशियन एम्बेसी में जाओ, आप इंडियन से बात करो, आप हमें निकलवा दो। आ, तो सिचुएशन तो बहुत ही ज़्यादा ख़राब है। और बस हम लोग ये चाहेंगे खार्किव में बहुत स्ट्रेंथ रहती है, वहाँ के लिए भी कुछ सर गवर्नमेंट सोचे, क्योंकि अगर हमारे रशिया से अच्छे बॉन्ड हैं तो रशिया हमें हेल्प कर सकता है, क्योंकि उनका बॉर्डर सिर्फ 40 किलोमीटर अवे है रशिया का, वो एक घंटे में रशिया पहुंच सकते हैं। अगर गवर्नमेंट उस चीज़ के बारे में सोचती है तो वो हमारे लिए बहुत हेल्पफुल होगा।
जी, आप आज शिवरात शिवरात्रि के दिन मेरे ख्याल से पूजा भी आपने की है, आ, क्या कुछ उम्मीद है और किस तरह से बेटे से किस तरह से बात हो पा रही है? क्या उनके साथियों से भी आप लगातार बात कर रही हैं?
हाँ, कर करती हूँ, रोज़ करती।
एक्चुअली वो बोलती नहीं है, जब से ये चीज़ें हुई हैं तो वो बहुत कम बोल रही है। वो हम लोगों से घर पे भी बात नहीं करती है।
अंकुर का परिवार इस वक्त स्ट्रेस में है और लगातार यही कोशिश है कि एमईए से कुछ जवाब इनको आए या फिर रशियन एम्बेसी से कुछ जवाब आए। आखिरी सवाल मैं अंकुर के पिता से लूँगा। सर, अगर जो कम्युनिकेशन बता रही हैं आप अंकुर की बहन की, वो लगातार एमईए में मेल डाल रही हैं, ट्विटर पे मैसेजेस भेजा जा रहा है और कोशिश यही है कि कुछ जवाब आए। हम देख रहे हैं कि भारत सरकार ने अपनी तरफ से तमाम कोशिशें शुरू कर दी हैं, अलग-अलग पॉइंट से रेस्क्यू के पॉइंट्स बनाए गए हैं जहां से अब छात्रों को वापस लाया जा रहा है। हर दिन कई फ्लाइट्स आ रही हैं। ऐसे में खारकीव में जो बच्चे फंसे हुए हैं, आप अंकुर जैसे कई बच्चे जो फंसे हुए हैं, उनको लेके क्या जवाब मिल रहा है आपको?
अभी कोई सॉलिड जवाब तो नहीं मिल पा रहा है कि खारकीव को कैसे निकाला जाए बच्चों को। मैं बस सरकार से यही कहना चाहूँगा कि अगर उनको निकालना है तो मुझे लगता है रसिया ज़्यादा बेटर विकल्प है, क्योंकि वहाँ से दूरी बहुत ज़्यादा कम है उनकी। और अगर रोमानिया वगैरह वहाँ जाते हैं तो बहुत ज़्यादा डिस्टेंस है और रास्ते में बहुत सारी सिचुएशन ख़राब है, तो पता नहीं किस तरीके से पहुँचेंगे नहीं पहुँचेंगे। तो मेरे हिसाब से अगर गवर्नमेंट हमारी वैसे तो कोशिश कर रही है, लेकिन अगर वो रसिया गवर्नमेंट से खारकीव के बच्चों को निकालने की कोशिश करे तो मुझे लगता है ये ज़्यादा अच्छा होगा।
अंकुर का परिवार इकलौता परिवार नहीं है। दिल्ली में कई सारे ऐसे परिवार हैं और देश के कई राज्यों में, कई शहरों में ऐसे परिवार हैं जो इस वक्त इस बात को लेकर चिंतित हैं कि खारकीव में उनके जो बच्चे फंसे हुए हैं और ख़ासकर मेडिकल यूनिवर्सिटीज़ में, मेडिकल इंस्टीट्यूशंस में पढ़ने वाले बच्चों की संख्या बहुत ज़्यादा है। उन लोगों को ये चिंता है कि एक तरफ जहां सरकार ने रेस्क्यू पॉइंट्स बना दिए गए, बना दिए हैं, वहीं खारकीव को लेके एक रोड मैप अब तक उस पर क्लैरिटी नहीं है और लगातार अंकुर के परिवार जैसे कई परिवार यही कह रहे हैं कि अब समय आ गया है कि खारकीव के लिए भी एक रोड मैप बनाया जाए ताकि वहां फंसे हुए बच्चों को सेफली निकाला जा सके और वो घर वापस आएं, अपने देश वापस आएं, अपने घर में अपने लोगों के बीच सेफली बैठ सके। वीडियो जर्नलिस्ट तलवीर के साथ मैं अमित भारद्वाज, दिल्ली, आज तक।